नमस्कार दोश्तों हम सभी को ऐसा लगता है कि घात लगाता शिकार शिद जानवरी करते हैं लेकिन ऐसा नहीं है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा धात लगाता शिकार करने वाले जानवरों के बारे में नहीं बलके पाउदों के बारे में जिनके घात लगाता करने के अत्रहनी तरीके को देखकर आप हैरत में पढ़ जाओंगे तो चलो शुरू करते हैं पाच्वे नमबर पर है द्रोसे राम यह पाउदा दिखने में जितना खुब्सूरत है उतना ही खतरनाख भी है इस पाउदे के पत्तियों पर चोटे रोटे बाल होते हैं जिसके आकरे हिस्से पर एक संदोवेशिल पतार पाया जाता है जिसे देखकर केड़े आकशित होते ह पर बैठ जाते हैं पिरकर यह वाल उन कीडू को जब लेते हैं और उनका पून पी कर मार डालते हैं चौतिय नमबर पर है ट्रॉपिकल फिक्चर प्लांट, में 35 नाम से पेच्छाने जानेवाला यह फिक्चर प्लांट 112 प्लांट में से एक हैं, इस पवदों में बारिश का पानी जमा हो जाता है, जिसके कारण कई किड़े यह पारिकीने के लिए आ जाते हैं और इनके अंदर गिर जाते हैं और फिर कभी बार में निकल पाते हैं सीर यह पवधा उन किड़ों में मौजुल इंडियांस को पी जाता है तीसरे नमबर पर है डियों डियां मस्की पुला इस पौदे के शिकार करने के अत्रम की तरुकी को दिखकर आप हैरान हो जाओंगे किसी घात लगा कर शिकार करने वाले जानवर की तरह यह पवधा शिकार करता है जैसे ही कोई शिकार इसके पतियों पर आकर बैटता है या उससे जकड़ लेता है और उस किड़े के मरते तम तब उसे जबड़ रखता है दूसरे नंबर पर है यूट्रीप क्लोरिया पानी में पाय जाने वाले इस पौदे के पानी के उपर बन महँख फूल लोते हैं और पानी के अंदर होता है शिकार करने वाला जाब यहाँ पानी के अंदर शिकार करने के लिए एक उपरा बना कर रखता है और किड़े के अंदर जाते ही बन करकर शिकार कर लेता है पहले नंबर पर है सायरोस सेरिया खुबसूरत सा दिकाई देने वाला यहाँ पेट अपने आप में ही एक पनोपा है पौधे में मवजुद पतियोंि पोफिरोक का अउधिशित करने में महानत आशिद है जब भी कोई कीड़ इस पतियों पर जाकर बखता है अब पतियों में मौजद ग्याए से वाँ بहोषो हो जाता है और इसके अंदर जाकर गित जाता है फिर क्या यह पाउदा उसे निगल जाता है वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह के और वे इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करें हम जल्दे मिलेंगे और नए इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ